नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी यूट्यूब चैनल मेडिसिन फ्रेंड में आज हम बात करने वाले हैं सेरिवा क्रिम के वारे में और जानेंगे इसके फाइदे नुकसान और इसको इस्तिमाल करने का तरीका अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो वीडियो को लाइक कर दो क्योंकि दोस्तों मैं हमेशा मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी इस चैनल पे लेके आता हूँ तो बेल लाइकन को जरूर प्रेस करेगा ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालू तो आप तक नोटिफिकेशन के तरूप पहुँच चाहे चलिए देर न करें वीडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले ये दवा डॉक्टर की सलहा के अनुसार डॉक्टर की प्रेक्सिशन पे लेनी चाहिए बात करें दोस्तों सेरिवा क्रीम के यूज़ेस के बारे में तो स्कीन के फंगल इंफेक्शन में यूज़ किया जाता है अगर आपके बोड़ी पे कहीं पे भी स्कीन के उ फंगल इंफेक्शन हुआ हो तो उस फंगल इंफेक्शन को ठीक करने के लिए इस क्रीम का यूज़ किया जाता है इसके अलावा आप इस क्रीम का यूज़ नेल फंगस में कर सकते हैं कई लोगों को नाखुनों में भी फंगल इंफेक्शन होता है उसमें भी आप इस क्रीम का इस्तिमाल कर सकते हैं इसके अलावा head fungus में भी इस क्रिम का इस्तिमाल किया जाता है अगर किसी व्यक्ति को सिर के उपर fungal infections हो गया है तो उस particular जगह पर इस क्रिम को लगा सकते हैं आईए दोस्तों पहले जानते हैं Sariva Cream को कौन सी company manufacture करती है और इसकी price किया है और इसके अंदर कौन-कौन से composition का इस्तिमाल किया गया है तो दोस्तो, Seriva Cream को Torrent Pharmaceuticals Limited Manufacture करती है बात करें इसके price के बारे में इसके price है 122 रुपए 25 पैसे में आपको किसी medical store में मिल जाएगी और ये 10 grams के pack में आता है बात करें दोस्तो, इसके composition के बारे में जो company ने इसमें add किया है वो है Cetraconazole Nitrate जो की एक antifungal cream है जो मिल के बहुत ही अच्छा product बन जाती है बात करें दोस्तो, इसके doses के बारे में मतलब इस cream को लगाने का सही तरीका दोस्तो, इस cream को लगाने से पहले आपके body पे, जहां पे भी फंगल infection हुआ है उस area को पहले पानी से अच्छे से साब कीजिए उसके बात इस cream को उस फंगल area पे लगाए इस cream को सरिप रात को लगाए सोने से पहले, इस cream को best result पानी के लिए आपको 3 months continue लगाना है आपको बात करें दोस्तों, इसके side effects के बारे में तो अगर आप इस cream को अपने body पे लगाने के बाद उस फंगल area पे दर्थ, जलन, irritations, redness ऐसी कोई भी दिक्कत हो रही है तो इस cream को तुरंत लगाना बंद कर दे और अपने doctor से संपर्क करे ये था दोस्तों, सेरिवा क्रीम के बारे में एक छोटी सी जानकारी अगर आपको इस related और भी कोई सवाल पूछना हो तो आप मुझे नीचे comment section में पूछ सकते हैं आसा करता हूँ, वीडियो आपको अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगे तो like करे, share करे और हमारे channel पे नए है तो channel को subscribe भी कर ले साथ में bell icon को दबा ले ताकि हमारी आने वाली नई वीडियो की notifications आपको मिलता रहे और दबाई के बारे में जानकारी मिलता रहे Thank you so much for watching